आप्टे आप देख रहे हैं आपका अपना शेहरा पाइरत सचाव आपकर दिसकर्स होगा गुरु खरांग के वारे में क्यूकि गुरु खरांग को बहुत होती है वैदर होगा कैसे जब तक हमारी चर्चा नहीं होगे डिसकर्शन नहीं होगा उसके उपर करें कि आप किस तरीके से काम करना चाह रहे हैं गुरू गुराम के उपर जी बहुत अच्छा प्लान और विजन बताया कि कि इस तरीके से करेंके कि अपने गुरुग्राम को बहता है, सोच रखा है उने, आप ने क्या सोचा है? सबसे पहले तो नमशकार और राजनिती गलियारे से भूती अधनली लोग और समाजी गलियारे से भी बहते हैं, हम उनको नमशकार करता हूँ और हम किस तरीके से काम कर रहे हैं, और वो एक सेकेंडरी है, लेकिन प्रैमरी सवाल यह है, कि जो हैं वो किस तरीके से काम कर रहे हैं, उस पे बात करना जरूरी है एक शब्द हम हमेशा बोलते हैं प्राप्त और पर्याप्त क्या हमें प्राप्त है और जो प्राप्त है क्या वो पर्याप्त है ये देखना जरूरी है बात हो रही है गुरुगराम नगर निकम कोट बनलेगा इसकी तस्वीर यहीं देखें गुरूक्राम की तकदीर किन हाथों में गई थी और उस तकदीर की तस्वीर को kis तरीके से बनाया गया गुरूक्राम को बिलीनियम सिपिक आं जाता है और आर्थिक नगरी का जाता है हर्याना की गुरुग्राम आज मैं 38 साल का हो गया हूँ, मैंने गुरुग्राम को सच में गुडगाओं से गुडगामा से गुरुग्राम बनते देखा है है सिंगांपूर जासा लगता है जहां उस्में करते आ बड़ी बिल्डिन गें कांज के बिल्डिंग बन गई और मुंसर्फल कॉर्पेशन गुरूपरेशन गृister तो यह क्यों इसको दो जाता है पर किसकी पतौलत को जाता है यह कहा जाता है कि यह जो conversations लोग आये शुरू में जबीने कदीथी लोगों ने डेवलब हुआ उसकी वज़ेसे इसको मिलिनिन सिटी का दर्जा दिया गया लेकिन गुरुग्राम के अंदर एक और गुरुग्राम है जिसको कोई नहीं देखते हैं इसको ओल्ड गुरुग्राम कर आजाता है और मैं और पैदाम हो और इस बात को कहते हैं बिल्कुल संकोच नहीं करता हो ना शरम करता हो और खेच पर ना खेट करता हो मैं गुरुग्राम के वहन nessa का निवासी ह। बहुत बारीकी से चीजों को देखा है, गुरुग्राम को बनते और बढ़ते और बिगडते देखा है दो सारी सीज देखी है सारा जो खेल स्टार्ट होता है गुरुग्राम के नगर निगम का वो नगर निगम के दफ्तर से स्टार्ट होता है और वह सारे अच्छे अच्छे वक्ता लोग कहें कि और ब्रश्टाचार नहीं है गुरुग्राम के अंपर क्योंकि कोई भी अदर्श कारे पालिका होती है तो यह कहा जाता है कुशल कारे पालिका होगी जिसका ताल में सभी विभागों से होगा और वो जन्ता के हितों के लिए काम देगी कि मैं शुरुवात करता हूं इस बात की कि जब 2014 में भारतिन का पाटी के सरकार आई थी पिछतर पार का नारा दिया था और बार वो अरोड़ा साप भी बोले कि ना अब की बार कुछ ऐसा उन्होंने बोला था तो हम जन्ता पूछने कितनी बार पहले एक बार हो गया दूसरी दो तिन पॉइंट्स पे आपके चैनल के माधिनसी में देखा था क्योंकि प्रश्टाचादर उन्होंने बोला कि कुछ नहीं हुआ था नगर निगम में इतना गोटाला है और छोटी सरकार कहते हैं गुरुगराम की बिनी सरकार में बड़े-बड़े गोटाले हुए मैं ए एक गोटाला हुआ था एडवर्टीस्मेंट गोटाला एक सो असी करोड़ रोपेका उसमें जो बिल्टर लोगों को यह दिया था एडवर्टीस्मेंट का विग्यापन का तो वहां से टेक्स नहीं वसुला कि MCG के ऑफिशल ने खुद माना इस वाथ को यह गोटाला हुआ यह कहके इसको छुपा दिया कि मौल ऑनर्स के उपर ने केस फाइल कर दिया है अब हम क्या चाहिए यह आप एक चैनल के मदिम से मैंने देखा था क्योंकि मेडिया सच का आइना होता है फिर स्ट्रीट मेंडिंग एक्ट के तहां तेक स्ट्रीट मेंडिंग में उसका गोटा करेंगे पहले अपना ही तो कर लें अपनी का वहीं तो कर लें और जिंजन कंपनियों को यह ठेका देते हैं हर अधिकारी की नीचे से लेके उपर तक चैनल राजनितिक संग्रेक्षन प्राफ्त हो इनको साड़कार्ट के बिना कुछ नहीं होता है तो इस पर जो है जो है ज जनसेवक करांथी पार्टी जो धरतल पर आई है गुरुगराम से इसका जनम हुआ है मैं मेरा यह मानना है कि समाज की बरबादी तब स्टार्ट हो जाती है जब एक योवा और गुद्धी जी भी यह कहना शुरू कर देता है कि we hate politics but we can't afford की people should say कि we hate politics क्योंकि राजनिती जिए ज़्यान भी बढ़ता है और यहीं जनसेवक करांथी पार्टी तरहतल पर कर लिए हमने कोई प्रदशन नहीं कहीं सरकार के खिलाब किसी को काली गलोज नहीं किया किसी को कुछ नहीं का हमने काम शुरू किया ओल्ड गुरुग्राम की ओल्ड कलोनियों में लोगों से मिले लोगों को जागरुप किया कि जिसने जो किया उसे माफ करो कम से कम अपना गुरुग्रामा से खुश साफ करो और गुरुग्राम को बचाओ किस से उट नेताओं से जिनकी वज़े से समस्याएं उत्पन हुई है समस्याओं से गुरुग्राम को बचाओ लोगों को सिखाया कि मजबूर नी बनना है मजबूत बनना है सवाल पूछने हैं क्योंकि जब तक अब सवान ले कुछ होगे तो आप अपने शेतर का विकास नहीं करा पाऊगे जंसिवर करांथी पाटी तृदधल पे ये काम कर रही है आपने जो पूर मेर है उनको कहा कि 10 में से 0 नमबर दे रहे हैं आपको क्या लगता है आपने जो अपने प्रत्याशी उतारे हैं मेर पत के लिए क्या वो 10 में से 10 नमबर ले पाएंगे अगर जनता मुता देती है हमने दस में से दस नंबर ने दस में से 0 दिये तो भारती जिनता पार्टी के जो भी वक्ता लोग बैटे थे वह खुद ही बोड़ रहे थे कि पूरो जो मेर है जहिए उनको नमडर दिया हमने तो उनको करेक्ट किया कि आप 10 से 10 दे रहे हो यह 10 में से जीरो दिरो देखिए दो हजार चोना में भी बात होती थी कि सड़की अच्छी नहीं है कुड़ा करकट है तो आपने आठ साल के कारीकाल में कुछ नहीं करा और आपको जुरूत बड़ी यहीं बाते सेम आके चाहे वारेल सच के माधियम से या कोई भी वीडियो के माधियम से और ऐसे तो अब अच्छे लगा अपना परिवार सा लगने लगा है कि जब सारे लोग आके चर्चा करते हैं गुरुग्राम को एक अच्छा श्वेहर बनाने का साथ सुत्रा शेहर बनाने का लेकिन मैं यह कहता हूं कि अगर जो व्यक्ति जा संगठन में भी हो अगर उस अभी जेजीपी ने भी बोला कि उनको चार साल हुए हैं और हमें तो सिरफ जुम्मा जुम्मा डेट साल ही हुआ है संगठन को बनाए हुए और बाबा शाम के बगत्या और लोगों के आशिरवास से भोस से युवां हमारी पार्टी से जुड़ रहे हैं बुधिज भी लो एसा Qand simulate जिसको सच में घ्यानाइ capitalist excuse को और शिइक जिसको घ्यान होता है Ohio करा पाता उन आख हम लोग ऐसे जूटी बाट नहीं बोलते कि कटर ईमा żyền मताइन पढ़ी लोग एARYलगों को बताने की जोशानी होती हैं उनकी कलंभ बोलतीय हैं के काम पूलते हैं और एक अफारी वाड 13 से प्रतियाशी है, स्वापी ग्रोवर, बहुत अच्छा काम कर रही हैं, लोगों को जागरूप कर रही हैं कि आप सवाल भूशो, लोगों और प्रशाशन के बीच में पुलका काम कर रही हैं, जो पार्षट लोग भी करते हैं, कि लोगों की आवाज को बुलंद करके महां तक पुचा सकें, प्रशाशन में बैटे वादिकारियों को उनकी जिम्मेदारी का एसास करा सकें, ये काम हमारे प्रतियाशी, हमारे संगठन के लोग, हम लोग कर रहे हैं क्योंकि आज ग्रुगराम में नेता की जुरूरत नहीं है, ग्रुगराम को सेवक चाहिए, ज राजनीती का हिस्सा बनी है, क्योंकि इदेश राजनीती से चलता है, युगाओं को राजनीती में आना चाहिए, और बात बहुत कुछ ले के आया था, तो कि घुटालों की लिस्ट बहुत लंबी है, आज मैं कूडा के उपर बात चल रहे थी, वो बंदवाडी के पर, 38 मिटर ऊचा पाहर बन चुका है, उससे परदूशन भी हो रहा है, और जिस कंपनी को 22 साल, 23 साल का ठेका दे दिया, पहले तो ये पुछों, 22 साल, 23 साल का ठेका दिया, कि इस बिना पे दिया, मुख्यमंतिर जी ने खुद माना कि वो एको ग्रीन कंपनी का अमनी कर रही है, फिर इन्होंने एक C&D जो कंपनी थी, IELNFS कंपनी थी, जिसको इन्होंने लैंड भी दी, कि ठीके थी, जो भी मलबा होगा, वहापे उसका टाइले बनाओगे, और उससे लीस फाइनल करी, लीस का पैसा आस तक नहीं आ रहा, उसका क्या जवाब, दूसरी बात, इस सरकार म इन्हें, एक पार्शत बोलता है कि मैंने अपने पांक साल में 80 क्रोड लगाए, एक पार्शत बोलता है मैंने एक साल में 100 क्रोड लगाए, कैसे, आप ही के ओफिस के बाहर, अभी हम जब आये थे तो पानी भरावा सारा, यहीं से नीचे जाओगे तो आपको पता लग जाओगे पार्शत का ओफिस है, वहाँ पे एक सीवर की समस्या थी, लोग इतने तरस्त होगे, लोग विधायक के पास से लेगे, लोग पार्शत के पास से लेगे, लोगों को यह कहा गया, कि यह हमारे से बस की बात नहीं हमारे शित्र मियात प्रशाथनिक अधिकारी काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब ना तो आपकी नियत सही, ना आपकी निती सही, ना तो आपके कारे की गति सही, अब 25 साल पुरानी समस्या आपके दफ्तर के बहार है, आप नहीं करा सकते, तो आपका उस पदपे रहना भी बेकार है, जनसेवत क्रामती पार्टी ने क्या किया? जदसवक्रामती पार्टनर उसको एवैल्यूड किया, उस प्रॉब्रियू उसको इनलेसिस किया, समझा किया हो सकता है, सारे सेबग पठ्टे हुए, पैसे एक अठ्टी करें, कि भई तू 10 रुपे दे, 2000 रुपे दे, 25 रुपे खर्चा आया उसमें पाइपलाइड डली दी लोग के इस थी काफी समय से 25 साल से वहां के शिक्त्रे लोग अपने कबर भी किया दो लोग डंड़ा पानवार के करते थे तो बात छोटी सी समस्या के लिए बात नियत की है ये लोग चाहते हैं नहीं काम कराना क्योंकि काम नहीं होगा तो राजनिती कैसे होगी और जब राजनिती करने तो अगले बार फिर आना है और उनको ये भी जाद है कि ठीक है और मेरे को काम की राजनिती थोड़ी करनी है मेरे तो जात्पी रादरी तो मुझे बोड मिली जाएगा और आज सच में पॉलिटिक्स में चेंज की अउशिकता है युआओं को आगे आना होगा बुद्धी जी की युँको आगे आना होगा और सच में राजितंतर का वजन लोगतंतर के वजन से बहुत उपर हो गया लोगतंतर तो रही नहीं मैं तो यही कुमगा जनसेवग करांति पार्टी की तरफ से कि आप लोग सही को सही बोलें, तो यही बहलें समझें तोलें और और फिर बोलें क्योंकि भोड gोग सी बते हैं Debate भी जितनी मर्जी कर लोग कि समस्य के समस्य हैं समस्य के सलूशन क्या है तो हमारे पास सुलूशन भी है कि जनसिफद क्रांती पार्टी ने एक समाधान पत्र निकाला है जिसमें 27 पॉइंट टे हम लोग काम कर रहे हैं तक्रीबन अगर मैं गलत नहीं हूं तो 200 क्रोड रुपे एवरिज नगर निकम प्रपर्टी टेक्स के नाम पर कलेक्ट करता है लेकिन सुविधाएं जीरो तो जनसिफद क्रांती पार्टी का अगर बेर बनता है तो पहला जाम यह करेंगे सुविधा नहीं तो कर नहीं अगर सुविधा नहीं मिलेगी तो कर नहीं देना होगा यह हुमारा पहला पॉइंट है और सदर बजार के लिए जो शेराम जूरेर्स के साथे बोलके गए तो उनके लिए भी काफी कुछ था मैं समधर पत्र आपको दे दूँगा क्योंकि शा जात विरातरी को छोड़ें कारिये निती को देखें कैसे होगा सेवा निती का भाव देखें यह जनसरुक रांती बठी की अपिल है बहुत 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 रहे वारे के अपना एक अंदाज होता है कर दो